अब baigan ka bharta खाना किसे पसंद नहीं होता है, लेकिन भरता बनाने के लिए थोड़ा झंझट भरा काम होता है, थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, क्योंकि बैगन हमें यहाँ पर भूनना होता है। तो आज हम बनाएँगे एकदम नए तरीके से baigan ka bharta. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बैगन लिया है, ये भरते वाला बैगन है। वज़न में देखें तो 250 ग्राम बैगन होगा। तो सबसे पहले इसकी ऊपर की कैप को अलग कर लेते हैं और अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे। तो ये जो भरता है, हम बैगन को बिना भुने बना रहे हैं, लेकिन इसका जो फ्लेवर है आपको बिल्कुल भुने हुए बैगन की तरह ही लगेगा। ये वीडियो के आखिरी में मैं आपको बताऊंगी कि हम इसमें भुने हुए बैगन का फ्लेवर कैसे लाएं। तो ये देखिए, सभी छिलका मैंने अलग कर लिया है। तो अब हम इसे काट लेते हैं। तो इसका एक फ़ायदा ये भी होता है कि हम अंदर से बैगन को चेक कर सकते हैं कि ये कहीं ख़राब तो नहीं है, क्योंकि जब हम भुना हुआ baigan ka bharta बनाते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि बैगन अंदर से ख़राब निकलेगा या अच्छा निकलेगा। तो बहुत से लोग जो है baigan ka bharta इसीलिए खाना पसंद भी नहीं करते हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं पानी, क्योंकि बैगन जो है बहुत जल्दी से काले हो जाते हैं। तो गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है, इसके अंदर दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने पे हम डाल देते हैं आधी चम्मच राई और इसी के साथ आधी चम्मच जीरा भी डाल देंगे। राई जीरे को अच्छे से फ्राई होने देते हैं और अब मैंने डाली है दो हरी मिर्च लंबाई में काटी हुई, इसी के साथ दो प्याज भी डाल देंगे। तो प्याज को भी मैंने बिल्कुल बारीक काट के ही यूज़ किया है। और इसी के साथ मैं यहाँ पर तीन सूखी हुई लाल मिर्चें ऐड कर रही हूँ। तो मिक्स कर लेते हैं इन सभी चीज़ों को। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल दूँगी ताकि प्याज के साथ ये भी भुन जाए। तो प्याज जो है हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, यानी जलाना नहीं है, बस इतना भूनना है कि थोड़ा सा फ्राई भी हो जाए और थोड़ा जो इसका कलर है लाइट भी रहे। आप देख सकते हैं प्याज यहाँ पर थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं दो टमाटर। मैंने यहाँ टमाटर बिल्कुल बारीक काट के यूज़ किए हैं, आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर को कद्दूकस भी कर सकते हैं। और टमाटर को भी हम यहाँ पर भून लेते हैं चलाते हुए। तो आप देख सकते हैं टमाटर भी यहाँ पर थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले मिलाएंगे, जैसे एक चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, इसी के साथ एक चम्मच नमक डाल देते हैं। ये सभी मसाले जो हैं आप अपने स्वाद अनुसार मैनेज कर लीजिए। और दो चुटकी मैंने यहाँ पर हींग डाली है। थोड़ा सा पानी डालेंगे, करीब एक से दो छोटे चम्मच, और मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो पानी डालने से मसाले जलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले यहाँ पर अच्छे से भून चुके हैं, मसालों ने तेल छोड़ दिया है। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे ये कटे हुए बैगन।
तो ये जो भरता है बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि जब हम बैगन भूनते हैं तो हमारा गैस भी काला हो जाता है और उसका छिलका निकालने में भी थोड़ी परेशानी होती है। तो बैगन डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी हमें यहाँ पर बैगन को अच्छे से पकाना होगा तो इसके लिए आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं या फिर बैगन को ऐसे भी पका सकते हैं, क्योंकि बैगन तो सॉफ्ट ही होता है। लेकिन मैं यहाँ पर छोटी दो चम्मच पानी डाल देती हूँ ताकि बैगन नीचे जलेगा भी नहीं और अच्छे से पक भी जाएगा। बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करें, इस बात का आप ध्यान रखें। तो करीब एक से दो छोटे चम्मच पानी डाला है और पानी डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और अब हम यहाँ पर बैगन को अच्छे से पकने देंगे। इसके लिए हम इसे कवर कर देते हैं और गैस का फ्लेम लो रखेंगे और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। और तब तक बैगन पकाएँगे जब तक बैगन जो है अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते, बिल्कुल मैशी से नहीं हो जाते। तो आप देख सकते हैं बैगन यहाँ पर अच्छे से पक चुके हैं, बिल्कुल मैश से हो चुके हैं। तो इस तरह से हम चलाते हुए इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। आप चाहें तो मैशर के हेल्प से भी इसे मैश कर सकते हैं, लेकिन अगर बैगन बहुत अच्छे से पका होगा तो बहुत ही आसानी से मैश हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसे चलाते हुए मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मटर के दाने। मैंने यहाँ पर मटर के दानों को कुछ देर के लिए बॉईल कर लिया है। आप चाहें तो डालें, नहीं तो ऑप्शनल है, अगर नहीं डालना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला भी ऐड किया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे ये धनिया पत्ती। तो वैसे तो ये भरता बनकर रेडी हो चुका है, लेकिन अभी हमें इसे भुने हुए बैगन का फ्लेवर भी देना है। तो धनिया पत्ती को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप भुने हुए बैगन का फ्लेवर पसंद करते हैं तो आप ये वाले स्टेप अपनाएँ कि बीच में इस तरह से थोड़ा से हम जगह बना लेते हैं और इसके अंदर हम रखेंगे एक प्लेट या छोटी कटोरी, जो भी आपके पास हो। और अब हम इसके अंदर ये जलता हुआ अंगारा रख देते हैं, यानी कोयला। और इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा देसी घी। और घी डालने के बाद हम इसे तुरंत कवर कर देंगे और कवर करके हम इसे पाँच मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि धुएँ का जितना भी फ्लेवर है वो भरते में अच्छे से आ जाए और हमें जो है बिल्कुल भुने हुए बैगन का फ्लेवर ही मिले। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, कटोरी को अलग निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना आसान है इस बैगन के भरते को बनाना, बहुत ही टेस्टी बना है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिए और रेसिपी पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर।